हेलो बच्चों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल kamboz sir पर। I hope कि आप सभी अच्छे होंगे। तो आप लोग के लिए उत्तराखंड बोर्ड ने जो है सैंपल पेपर जो कि हर साल उत्तराखंड बोर्ड जारी करता है, और एक ये मान के चलिए कि आपका पेपर जो मेन फाइनल बोर्ड एग्जाम का आने वाला है वो कैसा रहने वाला है, उसका पैटर्न कैसा रहेगा, क्वेश्चन का क्वेश्चन पेपर का लेवल कैसा रहेगा, वो सारा आपको सैंपल पेपर से क्लियर हो जाता है। तो हाल ही में उत्तराखंड बोर्ड ने सैंपल पेपर जारी कर दिए हैं लगभग सभी सब्जेक्ट के, तो आपको डेली एक दो सब्जेक्ट के सैंपल पेपर देखने को मिलने वाले हैं हमारे यूट्यूब चैनल पर। तो जिन बच्चों ने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, जल्दी से सब्सक्राइब वाला बटन प्रेस कर दीजिए। हर एक सैंपल पेपर को हम एनालिसिस करेंगे और बताएंगे कि क्वेश्चन पेपर कैसा रहने वाला है, बाकी आ, कौन से क्वेश्चन हैं इनमें से जो आपके हंड्रेड एंड वन परसेंट आने ही आने हैं आपके, क्योंकि आ, जो क्वेश्चन का पैटर्न है वो आ, एक क्लियर हो जाता है कि कौन सा क्वेश्चन उत्तराखंड बोर्ड देने वाला है इस सैंपल पेपर से। बाकी और कौन कौन से क्वेश्चन जो हैं आपके इंपॉर्टेंट हैं, कौन कौन से आ सकते हैं, किन के चांसेस है, उसके लिए हमने आप लोग के लिए पीडीएफ प्रिपेयर करी है, जिसमें आपका ग्रामर सेक्शन हमने पूरा कवर किया, जिसमें आपका निबंध हो गया, पत्र हो गया, सब कुछ हमने कवर कर रखे हैं। जनसंचार माध्यम वाला सारे टॉपिक हमने यहाँ पर कवर किए हुए हैं। इसके अलावा काव्यखंड, आपका गद्यखंड, इसके अलावा जो आपके अनिवार्य संस्कृत है, ये सारे आपने आप लोग के लिए जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं दो हज़ार चौबीस पच्चीस बोर्ड एग्जाम के लिए, वो हमने आप लोग के लिए यहाँ पर प्रिपेयर कर लिए हैं। बात करेंगे कि ये पीडीएफ आप इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की कैसे ले सकते हैं, वो भी हम डिस्कस करेंगे। पहले हम इस पूरे क्वेश्चन पेपर का आ, बोल सकते हैं कि पोस्टमार्टम कर देते हैं कि कैसा पेपर है ये, आखिर कैसा रहने वाला है हमारा फाइनल बोर्ड एग्जाम 2024-25 का हिंदी का पेपर। तो उत्तराखंड बोर्ड ने ही जारी किया है, बोर्ड के द्वारा जारी किया गया आपका ये प्रतिदर्श प्रश्न पत्र 2024-25, अब विषय आपका हिंदी, समय आपका तीन घंटे रहेगा, पूर्णांक अस्सी नंबर, ये तो ऑलरेडी आप सभी को पता होगा। निर्देश पढ़ लेते हैं। इस प्रश्न पत्र में दो खंड आ तथा बा हैं, दोनों खंडों में पूछे गए सभी प्रश्नों के उत्तर देना अनिवार्य है। उत्तर यथासंभव क्रमवार लिखे प्रश्नों के अंक उनके सम्मुख अंकित हैं। तो यहाँ पर एक चीज़ आप लोग के लिए जानना बहुत ज़्यादा जरूरी होती है कि जब आप क्वेश्चन पेपर सॉल्व करना स्टार्ट करते हैं तो आप एक लाइन से, जैसे क्वेश्चन नंबर फर्स्ट हो गया तो आप लाइन से उसका सॉल्यूशन कर दीजिए। मान लो आपने क्वेश्चन नंबर फर्स्ट स्टार्ट किया, आपने उसका आंसर कर दिया, क्वेश्चन नंबर सेकंड का तो लाइन से करते जाते हैं तो एक थोड़ा सा टीचर को भी कॉपी चेक करने में थोड़ी आप बोल सकते हैं कि ईजी हो जाता है कॉपी चेक करना, बट कंपलसरी नहीं है कि आपने लाइन से ही करते जाना है। मान लो फर्स्ट वाला आ गया, आपको सेकंड वाले का आंसर नहीं आ रहा तो आपने सेकंड की जगह थर्ड वाला कर दिया, फोर्थ वाला कर दिया। बट ऐसा नहीं कि आपने पहले ट्वेंटी सिक्स कर दिया, फिर उसका फर्स्ट कर दिया, फिर टेन कर दिया, फिर फाइव कर दिया, फिर एट कर दिया। यहाँ पर थोड़ी सी प्रॉब्लम हो जाती है टीचर को कॉपी चेक करने में, तो इस चीज़ का आपने खास करके ध्यान रखना है। तो हिंदी में देखो फर्स्ट नंबर में आप अच्छे से जानते हैं कि अनसीन पैसेज या फिर अपठित गद्यांश जिसको आप बोलते हैं वो आता ही आता है। तो अपठित गद्यांश की तरफ हम नहीं जाएंगे क्योंकि ये हर साल आपका चेंज होकर के आता है, रिपीटेड नहीं आते इसमें। बट जिन बच्चों को नहीं पता, जिन्होंने जस्ट अभी तक हिंदी पकड़ी नहीं है, तो उनके लिए बता दें कि फर्स्ट नंबर में सिर्फ आपको एक कहानी टाइप, आपको एक छोटी सी स्टोरी दे देंगे, ठीक है, और उसी से संबंधित आपसे नीचे प्रश्न पूछे जाएंगे। टोटल आपका जो ये रहने वाला है दो प्लस दो चार पाँच छः छः और नीचे आपका सात, ठीक है। तो बात करें कि टोटल कितने नंबर का अपठित गद्यांश आएगा, तो दो प्लस दो चार पाँच छः सात नंबर, सात नंबर का आपका अपठित गद्यांश रहने वाला है।
प्रश्न आपके जो पूछे जाएंगे, भाषा किसका सशक्त माध्यम है, वैज्ञानिक आविष्कारों का भाषा पर क्या प्रभाव पड़ा है, तो इन सभी प्रश्नों के उत्तर आपको इस पैराग्राफ में देखने को मिल जाएंगे। तो ये तो लगभग सारे बच्चे, लगभग 80-90% बच्चे इसको ईजिली कर लेते हैं। चलते हैं सेकंड नंबर पर, एक ही आपका अपडेट गद्यांश आएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेकंड पर। इसमें आपसे कहा है, देखो दिए गए संकेत बिंदु के आधार पर किसी एक विषय पर लगभग 250 शब्दों का निबंध लिखिए। 250 शब्दों में निबंध लिखना है। अब आपको यहाँ पर देखो टॉपिक, दो टॉपिक है, एक हिंट आप बोल सकते हैं कि क्लू मिल गया है कि इन दो में से आपका एक हंड्रेड एंड वन परसेंट आपके ईयरली वार्षिक पेपर में आपका बोर्ड एग्जाम में पूछा जाने वाला है। तो इन दोनों को तो आपने बहुत अच्छे से खा जाना है, घोल करके पी जाना है। टॉपिक कौन से दे रखे हैं आपको, शिक्षा एवं सदाचार, दूसरा है योगासन और स्वास्थ्य। बाकी इसके अंदर आपको कौन कौन से टॉपिक बनाने हैं वो आप बच्चों स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे। जीवन में शिक्षा का महत्व, सदाचार का अर्थ एवं जीवन में प्रयोग, तो इसको आपने पढ़ लेना है। चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। प्रश्न नंबर तीन है, अतिवृष्टि के कारण मार्ग अवरुद्ध होने से आपके गांव या शहर का जिला मुख्यालय से संपर्क टूट गया है। मार्ग चालू करने हेतु जिलाधिकारी को प्रार्थना पत्र लिखिए। आपका काल्पनिक नाम का का गा है। तो सिंपल सा अतिवृष्टि यानी बहुत ज़्यादा बारिश होने के कारण क्या है, आपका जो शहर या फिर गांव की तरफ जो जाने वाला जिला मुख्यालय से संपर्क टूट गया है। ठीक है, मेन आप बोल सकते हैं कि शहर की तरफ जाने वाला आपका जो रास्ता है वो टूट गया है। उस रास्ते को दोबारा चालू करने के लिए आपने जिलाधिकारी को एक प्रार्थना पत्र लिखना है। इसी के अथवा में आपका देखो आ रखा है अंतर विद्यालयी वाद विवाद प्रतियोगिता, यानी जो स्कूल्स का वाद विवाद कंपटीशन है वो उसमें क्या है, जनपद स्तर पर आपके आपने प्रथम स्थान पर, यानी आप फर्स्ट पोजीशन पर आए हैं। उक्त की जानकारी देते हुए अपने पिताजी को एक पत्र लिखिए। आपने अपने पिताजी को बताना है कि हमारे आ, आ, क्या हुआ था कि अंतर विद्यालय वाद विवाद प्रतियोगिता हुई थी जिसमें मैंने पार्टिसिपेट किया और उसमें आपने फर्स्ट पोजीशन प्राप्त की है। फिर उसमें आपने थोड़ी सी जानकारी दे दी नहीं कि उस वाद विवाद का टॉपिक क्या था, वो सब आपने लिख करके अपने पिताजी को भेजना है एक पत्र, ये आपने कर लेना है। फिर उसके बाद आ जाता है निम्नलिखित वाक्यों में क्रियापद छांटकर क्रिया का भेद बताइए। तो ये जितने आप देख रहे हैं बच्चों, ग्रामर सेक्शन हो गया, ये सारे इसमें से जो भी आपके इंपॉर्टेंट अभी तक जितने आपने टॉपिक देखे देखे हैं ये सारे आपको हमारे उन पीडीएफ में देखने को मिल जाएंगे। कई बच्चे कहेंगे कि सर इसका सॉल्यूशन प्रोवाइड करा दीजिए या फिर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, तो वो सब आपको हमारी पीडीएफ जो कि हमने आप लोग के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की बनाई है उसमें सारे क्वेश्चन आपको ये देखने को मिल जाएंगे। वीडियो के लास्ट में मैं बताऊंगा कि वो पीडीएफ आप कहाँ से ले सकते हैं। आ, तो यहाँ पे आप देख रहे हैं क्रियापद छाट करके क्रिया का भेद बताना है। मोहन चाय पी रहा है फिर राम हंसता है, जैसे क्रियापद छाट करके भेद उसका सकर्मक या अकर्मक है वो आपको बताना है यहाँ पर। फिर है प्रश्न नंबर पांच, निम्नलिखित का यथा निर्देश उत्तर दीजिए। विद्यालय कल भी खुलेगा, इस वाक्य में निपात छाटना है आपको। विद्यालय कल भी खुलेगा, इसमें आपने क्या छाटना है, निप, निपात। तो I hope कि बच्चों ये आपने पढ़ लिया होगा। और उसके बाद नेक्स्ट देखें, जिन बच्चों ने इसको नहीं किया है ग्रामर सेक्शन अच्छे से कर लीजिए, क्योंकि फ्री के मार्क्स होते हैं, सिर्फ आपको लाइन इधर से उधर करनी है, बाकी कुछ नया इसमें नहीं लिखना होता है। निपात छाटना है तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, कल भी, भी यहाँ पर निपात हो जाएगा। फिर है खाना पर नरेंद्र शाम को रोटी और दाल खाता है, समुच्चय बोधक शब्द छाट करके लिखे हैं। समुच्चय बोधक का मतलब क्या हुआ यहाँ पे, जो दो वाक्यों को जोड़ने का काम कर रहा है, समुच्चय बोधक, ठीक है। तो यहाँ पे कौन कर रहा है समुच्चय बोधक का काम, रोटी और दाल, तो यहाँ पे आपका क्या आ जाएगा, और। फिर है प्रश्न नंबर छः, निम्नांकित का यथा निर्देश उत्तर दीजिए। यहाँ पर फिर आपको सामने दे दिया है कि किसमें आपने इसको चेंज करना है। अध्यापक ने बताया कि कल स्कूल की छुट्टी रहेगी, या निम्न में से किस प्रकार का वाक्य है, सरल वाक्य है, संयुक्त वाक्य है, मिश्र वाक्य या फिर साधारण वाक्य है, वो आपको यहाँ पर बताना है। क्लियर है, चलते हैं नेक्स्ट। अब ये वाक्य किस प्रकार के है ये भी I hope कि आपने ग्रामर सेक्शन में अच्छे से पढ़ लिया होगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। प्रश्न नंबर आपका सिक्स का खा है, निम्न में से संयुक्त वाक्य का चयन कीजिए। अब संयुक्त वाक्य बताना है आपने। रमा थोड़ी देर के लिए आई और चली गई, मोहन को बुलाओ, आप बाहर ना जाए, ईश्वर तुम्हें सफल करे। तो आपने सब देख लेना है। फिर क्वेश्चन नंबर सेवन है आपका, मोहन द्वारा पुस्तक पढ़ेगी, वाच्य का नाम बताइए। वाच्य आपने पढ़ना है, कर्तुवाच्य हो गया, कृतवाच्य हो गया, ये सब आपने पढ़ लेना है। पक्षी उड़ते हैं, भाववाच्य में भाववाच्य में बदलना है, यानी पक्षियों द्वारा उड़ा गया, ठीक है, या पक्षी उड़ा करते हैं, भाववाच्य में बदलना है इसको। फिर उसके बाद है प्रश्न नंबर आठ, निम्न में गिरी शब्द का अर्थ बताना है। गिरी मतलब क्या होता है, पर्वत, गिरना, सरस्वती या फिर दुर्गा। तो I hope कि इसका आंसर आपको पता होगा, अदरवाइज जो हमने आपको पीडीएफ दिखाई उसमें सारे आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो हमने कवर किए हुए हैं। चलते हैं नेक्स्ट अगले प्रश्न की तरफ। खाना पर निम्नलिखित शब्दों में से कौन विधि शब्द का अर्थ नहीं है, ब्रह्मा, भाग्य, रीति या फिर महादेव। तो इसका आंसर आपने हमें कमेंट बॉक्स में बताना है। चलते हैं प्रश्न नंबर नौ पर। निम्नलिखित काव्यांश को पढ़कर किसी एक काव्यांश के लिए आ, के नीचे दिए गए किन्हीं दो प्रश्नों के उत्तर दीजिए। तो कविता यहाँ पे आपको दे रखी है, उससे संबंधित थोड़ा सा आपको रिलेटेड जो है वो प्रश्न पूछे जाएंगे। तो कवि ने जीवन को सं, आ, का संदेश किसमें माना है। यहाँ पे एक चीज़ और बता दूं कि कई बच्चे रहते हैं कि काव्यांश है उसी में से हमको आंसर ज़्यादातर मिल जाते थे, बट यहाँ पर एक चीज़ आप लोग गलत सोचते हैं कि जो आपका काव्यांश वाला हिस्सा है, ठीक है, उसमें से आपको काव्यांश पूरा उसका जो समरी है या फिर व्याख्या समझ सकते हैं, वो आपको अच्छे से पता होनी चाहिए। अगर आपको व्याख्या नहीं पता है, उसके आपको पूरी डिटेल नहीं पता, तो आप ये जो प्रश्न पूछे जाएंगे उनका आंसर आप नहीं दे पाएंगे एग्जैक्ट, ठीक है। तो आपने पहले इसमें कवि और कविता का नाम तो आपने सारी जो जितनी कविताएं हैं, जितने चैप्टर हैं, उन सभी के नाम आपने अच्छे से याद कर ही लेने हैं। तो फिर उसके बाद कवि तथा कविता का नाम धूली धूसरित गात की तुलना किससे की गई, ये आपको बताना है। फिर सेकंड नंबर आपका यहाँ पर दे रखा है, मुख्य गायक के चट्टान जैसे भारी स्वर का साथ देती, ये आपका सेकंड काव्यांश है। इससे संबंधित जो आपको प्रश्न पूछे गए हैं, कवि और कविता का नाम देखो, हर ये तो आपका दो नंबर का कंफर्म है, आना ही आना है।
फिर है उक्त पद्यांश में किसकी भूमिका को स्पष्ट किया गया है? भटकता हुआ एक अनहद में कौन सा अलंकार है? अब आपको यहाँ पर देखो अलंकार भी पता होनी चाहिए ग्रामर सेक्शन में, ठीक है, कौन सा अलंकार है, अनुप्रास है, ठीक है, तो ये आपको बताना है यहाँ पर जो भी अलंकार होगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टेन पर। निम्नलिखित में से किन्हीं दो प्रश्नों के उत्तर दीजिए। दो प्लस दो चार नंबर का है। स्मृति को पाथेय बनाने में कवि का क्या आशय है? खा नंबर है साहस और शक्ति के साथ विनम्रता हो तो बेहतर है, इस कथन पर अपने विचार लिखिए। खाना गा नंबर है, तो यहाँ पे देखो दो के उत्तर देने, दो दो नंबर के हैं। बच्चे की दंतुरित मुस्कान का कवि के मन पर क्या प्रभाव पड़ता है? अगला है ग्यारह नंबर और एक एक नंबर का ये प्रश्न है, संगीतकार के माध्यम से कवि किस प्रकार के व्यक्तियों की ओर संकेत। अब यहाँ पे देखो संगीतकार क्या आ जाएगा, संगतकार, ठीक है, यहाँ पे थोड़ा सा मिसप्रिंट है। संगतकार के माध्यम से कवि किस प्रकार के व्यक्तियों की ओर संकेत करना चाह रहा है। फिर है आत्मकथा कविता का प्रतिपाद्य विषय क्या है, वो आपको बताना है। फिर प्रश्न नंबर बारह, जैसे आपका काव्यांश आया था वैसे आपका गद्यांश है। गद्यांश में आपको क्या करना है, आ, सेम आपको पढ़ना है और उससे संबंधित प्रश्न उत्तर यहाँ से आपको करने हैं। चलते हैं नेक्स्ट अगले प्रश्न की तरफ। आ, दो हैं आपके यहाँ पर गद्यांश दियो, दोनों में से कोई एक आपको करना होगा। अगला है निम्नलिखित प्रश्नों में से किन्हीं दो प्रश्नों के उत्तर दीजिए। पहला है नेताजी का चश्मा कहानी हमें क्या संदेश देती है? पाठ के आधार पर बाल गोविंद गोविंद भगत के मधुर गायन की दो विशेषताएं लिखिए। एक कहानी यह भी कि विषय वस्तु क्या है। चौदह नंबर है सुई धागे के आविष्कार का क्या कारण था, ये आपको बताना है। फिर है खा नंबर, सेनानी ना होते हुए भी चश्मे वाले को लोग कैप्टन क्यों कहते थे? दो प्लस एक यानी का नंबर आपका दो नंबर का, खा नंबर आपका एक नंबर का प्रश्न। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि लगभग आप मान के चलिए सिक्सटी सेवेंटी परसेंट आपका यही question paper same to same छपने वाला है, क्योंकि इसमें मोस्टली ऐसे क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे जो प्रीवियस एग्जाम्स में काफ़ी बार रिपीट हो चुके हैं। तो इस क्वेश्चन पेपर को तो आपने घोल करके पी जाना है अच्छे से, प्लस बाकी जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हम आपको बता रहे हैं वो मैं अभी आपको कुछ दिखा दूंगा उसमें से। आ, फिर उसके बाद है प्रश्न नंबर पंद्रह, निम्नलिखित प्रश्नों में से किन्हीं तीन प्रश्नों के उत्तर लिखिए। माता का आंचल शीर्षक की उपयुक्तता बताते हुए कोई अन्य शीर्षक सुझाइए। क्या आप उस कहानी के कोई और नाम लिख सकते हैं, वो आपने यहाँ पर लिखने हैं। हाँ नंबर है बच्चे माता पिता के प्रति अपने प्रेम को कैसे अभिव्यक्त करते हैं, किस तरह से अपना प्रेम दिखाते हैं, प्यार को दिखाते हैं, वो आपको यहाँ पर बताना है। गा नंबर है, अब इसमें से देखो चार है, चार में से कितने करने हैं, मात्र तीन करने हैं। कभी सॉरी गंगटोक को मेहनतकश बादशाह का शहर क्यों कहा गया? मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चन आप इसको बोलेंगे। मैं अभी आपको ये सारे क्वेश्चन जो हमारी पीडीएफ हमने आपके लिए प्रिपेयर किया मोस्ट इंपॉर्टेंट की, उसमें आपको दिखाने वाला हूँ। कभी श्वेत तो कभी रंगीन पताकाओं का फहराना किन अलग अलग अवसरों की ओर संकेत करता है। ठीक है, तो ये हो गया आपका ग्रामर सेक्शन आपने देख लिया, आपने गद्यांश देख लिया, काव्यखंड गद्यखंड देख लिया, उसके बाद आपने सेकंड बुक देख ली। ठीक है, चलते हैं अब आपके संस्कृत वाले पोर्शन पर।
यहाँ पर आपको दिया है अधोलिखित गद्यांश, यहाँ पर भी आपको एक अपठित गद्यांश मिलेगा, उससे संबंधित जो प्रश्न पूछे गए हैं उनका आंसर आपने यहाँ पर देना है। और यहाँ पर एक बेनिफिट क्या है कि जो आपसे यहाँ पर प्रश्न पूछे जाएंगे उन प्रश्नों के उत्तर आपको इस अनुच्छेद या फिर पैराग्राफ में देखने को मिल जाते हैं। प्रश्न नंबर सत्रह है, यहाँ पर भी आपको क्या लिखा है, निम्नलिखित श्लोक को पढ़ करके किन्हीं दो प्रश्नों के उत्तर पूर्ण वाक्य में देने हैं। कितने में से? दो, ठीक है, यहाँ दे रखे हैं तीन, तीन में से किन्हीं दो का उत्तर आपने यहाँ पर देना है। और सेम टू सेम पैटर्न आपका बोर्ड एग्जाम में देखने को मिलेगा class 10th के लिए, ठीक है। नेक्स्ट आपका पठित पाठाधारितान त्रीन प्रश्नान पूर्ण वाक्यन उत्तरित, तीन वाक्यों में पूर्ण सॉरी पूर्ण वाक्य में उत्तर देना है किन्हीं तीन प्रश्नों का। सत्संगति इति शब्द से का अर्थ, यानी सत्संगति शब्द का अर्थ क्या है, चाणक्य कहाँ रहता था, का नागाधिराज, कौन नागाधिराज है, दक्ष प्रजापति पौराणिक राजनीति, दक्ष प्रजापति की जो पौराणिक राजनीति राजधानी थी वो कहाँ है, ठीक है। उसके बाद चलते हैं प्रश्न नंबर उन्नीस पर। यहाँ पर लिखा है अधोलिखितेषु शब्देषु यथोचितं शब्द चित्वा केवल केवलम चत्वारि रिक्त स्थानानि पूरयत, यानी नीचे आपको कुछ शब्द दिए हुए हैं, शब्द सूची आप देख पा रहे हैं, इनमें से आपको कोई भी चार भरने हैं, ठीक है, कोई भी चार भरने हैं। टोटल छः आपको दे रखे हैं, छः में से कोई भी आपको चार भरने हैं। अगर आप लोग कमेंट बॉक्स में बताएंगे कि सर ये पेपर का भी सॉल्यूशन बता दो वीडियो डाल करके, ठीक है, तो इसका भी हम सॉल्यूशन आप लोग के लिए प्रोवाइड करा देंगे। बस चैनल के साथ जरूर जुड़े रहना है अगर आपको बोर्ड एग्जाम की अच्छे से तैयारी करनी है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है, यहाँ पर आपको कहा है निम्नलिखित में से निर्देशानुसार किन्हीं चार प्रश्नों को उत्तर देने हैं, चार के उत्तर देने हैं। का नंबर आपका है संधि करनी है, अति प्लस आचार, तो क्या हो जाएगा अत्याचार, पो प्लस इत्रम, तो ये हो जाएगा आपका पवित्रम। फिर संधि विच्छेद करना है किसका, पावन का, तो ये हो जाएगा पोहो प्लस अनहा, को अपी, तो इसको हो जाएगा को प्लस अपी, ठीक है, कहा धन अपी हो जाएगा। का नंबर है समास विग्रह करना है किसका, यथा शक्तिम और पित्रो, ठीक है, आ, इसको आपने देख लेना है। फिर है घा नंबर, अब इसमें आपको क्या कहा है, चार प्रश्नों के उत्तर देने हैं, चार यानी पांच टोटल दे रखे हैं। तो घा नंबर आपका निम्नलिखित शब्दों में उपसर्ग अलग करना है, यहाँ पे उपसर्ग अलग करना है, दुष्चरिति हो गया, पर्यावरणम हो गया, तो यहाँ पे आपको उपसर्ग, उपसर्ग यानी जो ऊपर की तरफ लगते हैं आगे की तरफ, वहां पे आपने बताना है कि उपसर्ग क्या है। कोश फिर अड़ा नंबर, कोष्टक में दिए गए शब्दों में से शुद्ध शब्द शुद्ध शब्द चुनकर रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। अब यहाँ पे आपको चार चार ऑप्शन दे रखे हैं, ठीक है, यहाँ पे आप देख पा रहे हैं इन चारों में से कौन सा एकदम शुद्ध है, जो सटीक है, जो कि आप यहाँ पे रिक्त स्थान में भरेंगे। तो टोटल पांच देखे, पांच में से कोई भी चार आपको यहाँ पर करने हैं। प्रश्न नंबर इक्कीस और लास्ट प्रश्न है आपका, निम्नांकित शब्द सूचिता चतुर्नाम शब्दानः वाक्य प्रयोग, यानी नीचे आपको टोटल पांच शब्द दे रखे हैं, पांच में से किन्हीं का आपने चार में वाक्य प्रयोग करना है।
या फिर आपको किन्हीं दो वाक्यों का हिंदी सॉरी संस्कृत में अनुवाद करना है। मैं खेलता हूँ, छात्र विद्यालय जाता है, हिंदी हमारी राजभाषा है। तो ये बच्चों हो गया आपका पूरा एक सैंपल पेपर जो कि उत्तराखंड बोर्ड ने जारी किया है। इस पूरे सैंपल पेपर को तो आपने बहुत अच्छे से और जल्द से जल्द इस पूरे को अपने अच्छे से प्रिपेयर कर लेना है। अब बात कर लेते हैं जो मैंने आप लोग के लिए इंपॉर्टेंट पीडीएफ बनाई है। स्टार्टिंग में शायद क्लास ट्वेल्थ की ओपन हो गई थी, बट इसको हम आ, क्लास मैं आपको class 10th की शो कर देता हूँ। तो क्वेश्चन पेपर तो आपने देख लिया, बात कर लेते हैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की। तो देखो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं, सेनानी ना होते हुए भी चश्मे वाले को लोग कैप्टन क्यों कहते थे, तो ये क्वेश्चन देख लिया आप लोगों के लिए। फिर यह है संगतकार जैसे व्यक्ति संगीत के अलावा किन किन क्षेत्रों में देखने को मिलते हैं। संगतकार जो भी मैंने आपको एक क्वेश्चन दिखाया, या फिर संगतकार कविता के माध्यम से कैसे लोगों की और आ, किस व्यक्तियों की ओर संकेत करना चाह रहा है। ठीक है, तो आपको सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इन पीडीएफ में देखने को मिल जाएंगे। अब बात करते हैं कि ये पीडीएफ आपको कहाँ मिलेगी। सब कुछ आपको मिलेगा यहाँ पे, फर्स्ट बुक हो चाहे सेकंड बुक, दोनों बुक्स के आपको देखो माता का आंचल पाठ के आधार पर बच्चे माता पिता के प्रति अपने प्रेम को कैसे अभिव्यक्त करते हैं, तो सारे आपको क्वेश्चन जो इंपॉर्टेंट है वो आपको देखने को मिलेंगे। बाकी उसके बाद फिर आपके जो इंपॉर्टेंट पत्र हैं वो आपको देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पे कुछ पत्र जो है हमने सिलेक्टेड लिखे हैं। फिर उसके बाद आपके जो निबंध आया है यहाँ पर आप देख सकते हैं योगा योगासन और स्वस्थ जो आपके निबंध इस पेपर में आए हुए हैं, सब कुछ हमने आप लोग के लिए इंपॉर्टेंट यहाँ पर कवर किया हुआ है। ठीक है, यहाँ पर आप देख सकते हैं योगासन और स्वस्थ, ये सब कुछ आपको यहाँ पर देखो, ये फर्स्ट नंबर पर ही आपको योगासन और स्वास्थ्य देखने को मिल जा रहा है। इसके अलावा आपका व्यवहारिक व्याकरण, जिसमें आपको निर्देशानुसार उत्तर लिखने, सकर्मक अकर्मक क्रिया आपको बताने के लिए देखो कई क्वेश्चन आए हुए हैं। उसके अलावा फिर क्रिया पर छाट करके उसका वाक्य प्रयोग करना है, ये सब सारा कुछ आपको अनिवार्य संस्कृत यानी जो आपके संस्कृत के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो आपको यहाँ पर सब कुछ देखने को मिल जाते हैं पाठ्य पुस्तक। तो टोटल हाँ आपकी तीन और दो पाँच पीडीएफ है। अब ये पांचों पीडीएफ आप कैसे ले सकते हैं, तो ये पांचों पीडीएफ लेने के लिए आपके सामने दो रास्ते हैं, और दोनों रास्ते कौन से हैं, एक है आपका डायरेक्ट व्हाट्सएप पर आप इन पीडीएफ को ले सकते हैं, और दूसरा जो स्टेप है वो है आपका वेबसाइट। ठीक है, अब वेबसाइट पर कैसे पहुंचेंगे तो पहले बात कर लेते हैं। पहले मैं इनकी कॉस्ट आपको दिखा देता हूँ, यानी कितने रुपए में आप ये पीडीएफ ले सकते हैं, कितने रुपए में आपको ये जो हिंदी के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो आपको देखने को मिल जाते हैं। तो इनकी कॉस्ट मैं यहाँ पे आपको दिखा देता हूँ कौन सी पीडीएफ कितने रुपए की आपको मिलने वाली है, क्योंकि बहुत मेहनत लगती है देखो बच्चों आपके लिए एक एक क्वेश्चन सिलेक्ट करना, फिर उनको पीडीएफ में कन्वर्ट करना काफ़ी मेहनत भरा काम रहता है और बहुत ही कम कॉस्ट में। देखो यहाँ पे आप पीडीएफ की कॉस्ट देख सकते हैं, अनिवार्य संस्कृत आपको बीस रुपये में मिल जा रही है, हिंदी पाठ्य पुस्तक के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पच्चीस रुपये, महत्वपूर्ण निबंध पंद्रह रुपये, महत्वपूर्ण पत्र जो है पंद्रह रुपये, इसके अलावा आपका जो व्यवहारिक व्याकरण है वो बीस रुपये। अगर आप टोटल कर लेंगे तो लगभग सत्तर अस्सी या नब्बे रुपये के आसपास इस पाँच की पाँच पीडीएफ आपको देखने को मिल जाती है। अब बात करें कि जो बच्चे इसको डायरेक्ट व्हाट्सएप पर लेना चाहते हैं तो वो क्या करेंगे, तो आपके सामने यहाँ पर व्हाट्सएप नंबर शो हो रहा है, इस व्हाट्सएप नंबर पर आपने हमें मैसेज करना है, आपने अपनी क्लास सब्जेक्ट बताना है और हम आपको एक क्यूआर कोड दे देंगे। उस क्यूआर कोड पर सिंपली आप जैसे पेमेंट करेंगे एक पीडीएफ आपके व्हाट्सएप नंबर पर आ जाएगी। ठीक है, अब बात कर लेते हैं कि जो व्हाट्सएप पर ना लेकर के डायरेक्ट वेबसाइट से लेना चाहते हैं तो सिंपली आपने सर्च करना है गूगल पर kamboz sir, और आपने हमारे इस होम पेज पर आ जाना है। आ, कुछ ऐसे इंटरफेस देखने को मिलेगा। उसके बाद आपने थोड़ा सा नीचे स्लाइड करना है, आपको ऑप्शन मिल जाता है, देखो टॉप थर्टी क्वेश्चन ट्वेंटी ट्वेंटी फोर दो हज़ार पच्चीस, इस पर जैसे क्लिक करेंगे नेक्स्ट आपने थोड़ा सा नीचे आना है, क्लास आपने सेलेक्ट कर लेनी है टेंथ, टेंथ पर क्लिक करेंगे। उसके बाद आपके यहाँ पर सारे सब्जेक्ट देखने को मिल जाते हैं। हिंदी पर क्लिक कर लेना है। हिंदी पर क्लिक करने के बाद नेक्स्ट आपने थोड़ा सा आ जाना है नीचे, यहाँ पे आपको लिस्ट मिल जाएगी जो भी आपके पीडीएफ हैं, तो किसी एक पर क्लिक करेंगे तो आप नेक्स्ट इस पेज पर आ जाएंगे। इसमें से आप, आपको जो भी पीडीएफ लेनी है सिंपली आपने उसको ऐड टू कार्ट कर लेना है। ऐड टू कार्ट करने के बाद आपको कुछ ऐसे इंटरफेस देखने को मिलेगा। नेक्स्ट आ जाएगा प्रोसीड टू चेकआउट। चेकआउट पर आप जब क्लिक करते हैं तो आपसे यहाँ पे फर्स्ट नेम लास्ट नेम वगैरह सब डिटेल जो भी मांगी जाएगी वो आपने यहाँ पर फिल कर लेनी है और लास्ट यहाँ पे आप टिक करके प्लेस ऑर्डर, और इसके बाद आपसे पेमेंट का ऑप्शन मांगा जाएगा। जैसे ही आप पेमेंट करते हैं आपको पीडीएफ का डाउनलोड करने का ऑप्शन उधर ही देखने को मिल जाएगा। तो दोनों स्टेप मैंने आपको बता दी हैं, एक आपको हो गया व्हाट्सएप और दूसरा हो गया डायरेक्ट वेबसाइट। तो दोनों में से जो मेथड आपको ठीक लगे वहाँ से आप कर सकते हैं। बात करते हैं कि जो बच्चे जो अभी मैंने आपको पेपर दिखाया, क्वेश्चन पेपर, सैम्पल पेपर, वो आपको अगर चाहिए वो आपको कहाँ मिलेगा। उसके लिए सिंपली हम इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक दे देंगे हमारे व्हाट्सएप ग्रुप का। उस व्हाट्सएप ग्रुप में हम ये सारे सैम्पल पेपर अपलोड कर देंगे, आप वहाँ से भी इसको देख सकते हैं, या फिर हमारी वेबसाइट पर अभी बहुत जल्दी यहाँ पर एक ऑप्शन आ जाएगा सैम्पल पेपर 2024-25 का। जैसे आप यहाँ पे देख पा रहे हैं सैम्पल पेपर 2024-25, इस पर क्लिक करके भी आप ये सारे पेपर जो है सैम्पल पेपर डाउनलोड कर सकते हैं। I hope बच्चों पूरी जानकारी आप अच्छे समझ गए और इस सैम्पल पेपर को तो बहुत अच्छे से आपने तैयार कर लेना है। मिलते हैं अदर सब्जेक्ट के सैम्पल पेपर के साथ। Thank you so much and best wishes for your board exam 2024-25।